सच्चाई है, इसके अंदर रा, राजनीतिक भाषा नहीं बोल रहा हूँ। माननीय हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी जिस तरह से देश को चला रहे हैं, विपक्ष नाम की कोई चीज़ बची नहीं या कोई ऐसा मुद्दा नहीं बचा जो विपक्ष उठा सके या कोई बात कर सके। इसलिए Monsoon सत्र में किसी तरह कोई परेशानी आएगी ये कतई संभव नहीं है।
हम निश्चित रूप से करेंगे, क्यों नहीं करें, संसद है। आपको पता होना चाहिए कि जो भी हमारे लोकसभा राज्यसभा सबसे अधिक सत्र होते हैं उनके, सबसे अधिक वो चलती है और पूरे देश के कानून का निर्माण करना सबका देश की विकास के लिए भारतीय सभी चिंतित हैं।
चिंतित कौन है और इस ऐसे में चिंता किसकी लाजमी होनी चाहिए? मैं फिर से आरसी चौधरी साहब आपका रुख करना चाहता हूँ। आज तक जितने मुद्दे उठे उनमें से नतीजों पर क्या पहुंचे? ललित गेट का क्या हुआ? उसके बाद आ जाइए, देश में मॉब लिंचिंग का तब भी मसला उठा, असहिष्णुता की बात आई, उसका क्या हुआ? नोटबंदी का मसला आप लोगों ने उठाया, देश में गरीबी और महंगाई का मसला आप लोगों ने उठाया, उसके नतीजे क्या हुए? बेनतीजा बहस के क्या मायने?
देखिए, नतीजों नतीजों के ऊपर किसी भी जो जवाबदेही है वो सत्ता जो दल होता है उसकी जवाबदेही बनती है।
हम्म।
सत्ता पक्ष के पास में अगर कहीं पे कोई मुद्दे होते या कहीं पे उसकी तैयारी होती या कहीं पे उसके जवाब होते तो निश्चित रूप से वो सार्थक बहस निकलती।
हम्म।
हमने नोटबंदी के मुद्दे पे 193 के तहत सदन के अंदर बहस की अनुमति मांगी। 193 के अंदर अगर बहस होती और बहस के बाद में किसी लोगों को अगर वहां पे वो हक मिलता तो सरकार अपने आप में कहीं ना कहीं शंका थी कि उसी के जो लोग हैं शायद उनकी बात से सहमत नहीं हो और उनके खिलाफ ही अविश्वास हो जाए।
हम्म। जी।
तो इसकी भय अगर उन्हें पार्टी के मुखिया को, प्रधान सेवक को अगर इतना विश्वास है तो उस चीज पे जब आपने देश के अंदर इतना बड़ा आर्थिक आपातकाल लागू किया तो क्या उस पर जवाबदेही नहीं बनती थी? आज आठ महीने और दस दिन होने के बावजूद उर्जित पटेल जी हैं, वो वित्त समिति के सामने सा, सामने पेश होते हैं और जिन चार मुद्दों का प्रधानमंत्री जी ने 8 नवंबर की रात को आठ बज के पंद्रह मिनट पर देश के सामने उद्बोधन किया था, उनका आठ महीने और दस दिन बाद में कोई जवाब नहीं होती है, तो ये जवाबदेही किसकी बनती है?
हम्म।
सरकार ऐसे तथ्यों को क्यों छुपाना चाहती है जो उसको लगता है कि शायद वो उसके खिलाफ हो सकते हैं या फिर उसका निर्णय उसके खिलाफ हो सकता है?
मैं मैं रोकना चाह रहा हूं, मैं आपको रोकना चाह रहा हूं, मैं आपको रोकना चाह रहा हूं।
एक चीज, दूसरी दूसरी मैं जी
जिस दिन सर्वदलीय बैठक हुई उस दिन गुलाम नबी आजाद साहब मीडिया से मुखातिब हुए, ये मुद्दा गौण था। उस दिन गौरक्षकों के से जुड़े घटनाक्रम पर बात की, उन्होंने कहा किसानों के प्रदर्शन पर बात करेंगे, कश्मीर के घटनाक्रम पर बात करेंगे, कुछ विपक्षी नेताओं पर लगे कथित भ्रष्टाचार के आरोपों में जो अनुपालन एजेंसियां हैं उनकी कार्रवाई को लेकर बात करेंगे, सिक्किम में जो कुछ हो रहा है, चीन की गतिविधियां, हम उन पर बात करेंगे।
वो आज इस हाँ नहीं देख देखिए वो वो शीतकालीन सत्र की
ये पुराने मुद्दे साफ थे, मैं यही जानना चाहता हूं कि ऐसा क्यों है।
देखिए, देश की वर्तमान हालात को देखते हुए चाइना के बॉर्डर पे जो हालात बने हुए हैं, देश एक युद्ध की तरफ बढ़ रहा है। हमारी जो डिप्लोमेसी है, हमारी जो विदेश जो नीति है, उसको देश आज जानना बहुत जरूरी चाहता है। हम विकास के पथ पे जाएंगे या युद्ध की तरफ जाएंगे? युद्ध की तरफ जाएंगे तो हमारी तैयारी क्या है? आज सदन के अंदर ये बहुत बड़ा मुद्दा है, कश्मीर का मुद्दा आज बहुत बड़ा मुद्दा है।
एक दिन में एक प्रश्नकाल में आप इतने सारे मुद्दे उठा लेंगे और उम्मीद करते हैं कि सरकार सुलह के साथ जवाब दे दे और देश को नतीजा मिल जाए, क्या यही जनहित की भावना है?
नहीं, सरकार सरकार दे या नहीं दे, ये ये दायित्व तो सरकार का बनता है, ये दायित्व तो सरकार का बनता है।
हम्म
इस आवाम को, देश को युद्ध में झोंकना चाहते हैं या इस देश को आप प्रगति के पथ पर ले जाना चाहते हैं, जिनके साथ में आप झूले पे बैठ के झूल रहे हैं और आज जहां पे जवाबदेही की बात आती है तब वहां पे नहीं होते।
हम्म।
जवाबदेही से क्यों बचना चाहते हैं आखिर
गरासिया साहब, ये सवाल आपसे भी बनता है कि जवाबदेहिता की बात सरकार से ही की जाएगी। सरकार शासन को संभालती है, लेकिन सरकार के पास हर मसले पर जवाब नहीं है, विपक्ष पर उल्टे आरोप लगा दिए जाते हैं, ऐसा क्यों है?
विपक्ष पे जिस, जिस प्रकार से
आ रहा हूं मैं, गरासिया साहब से सवाल है मेरा जी।
आपकी बात में मैं सहमति व्यक्त करता हूं कि वास्तव में सरकार को जवाबदेही बनना चाहिए, लेकिन उसका दूसरा पहलू, विपक्ष सकारात्मक दृष्टि से सत्ता पक्ष के साथ में डायलॉग करे, बातचीत करे। जैसे हमारे साथी ने विषय उठाया कि चीन हम देश को युद्ध में झोंकना चाहते हैं क्या? मैं समझता हूं कि पिछले इतिहास में जाना चाहूँगा मैं, जवाहरलाल नेहरू जी ने नारा दिया था कि हिंदी चीनी भाई भाई, क्या हुआ उसका, क्या परिणाम आया?
हम्म।
हमको युद्ध थोपा गया और कितना आज हजारों वर्ग मील पे
मौजूदा सेना प्रमुख बोलते हैं कि हम ढाई मोर्चे पर एक साथ लड़ने के लिए तैयार हैं, लेकिन देश के रक्षा मंत्री नहीं बोलते, सरकार से कोई नहीं बोलता, इसकी क्या मायने है?
देश का हमारा प्रमुख सेनापति जो अपनी जो भावना व्यक्त की है, मैं समझता हूँ सरकार की सहमति उसमें है, क्योंकि हम कहीं भी
हम्म। युद्धोन्माद है, मतलब कहीं जहन में है। आप जिस बात को पहले जिक्र करते हैं कि आज नतीजे क्या हुए, आप ये कह रहे हैं इसके नतीजे क्या है, हम देख रहे हैं।
चीन आज सामने युद्ध की स्थिति में सामने खड़ा है, ऐसी स्थिति में हमको पीठ तो दिखाने की स्थिति देश में अगर आएगी तो हमें मैसेज हमारा क्या जाएगा।
हम्म। हम्म।
और रही बात, आप पिछला इतिहास उठा के देख लो तो चीन ने हजारों वर्ग मीटर जमीन को दबा के बैठा हुआ है। आज देश उस उस जवाब को देने के लिए सक्षम है और अगर ऑफेंसिव हम किसी दुश्मन के सामने खड़े नहीं होंगे तो निश्चित रूप से उसका परिणाम सकारात्मक नहीं आएगा।
मैं गरासिया साहब बिल्कुल हैरत में हूं और सहमत नहीं हूं आपकी बात से। जिस देश के पास में पूर्णकालिक रक्षा मंत्री नहीं है, जिस सरकार के पास में जवाबदेहिता के लिए ये बयान नहीं है, वो आ, कहती है कि देश की रक्षा का हम जज्बा रखते हैं। संसद में अगर ऐसा ही था तो रक्षा मंत्री आपातकाल का सत्र बुलाकर बोलना चाहिए, प्रधानमंत्री जी को बोलना चाहिए, रक्षा मंत्री को बोलना चाहिए। आप जिन हालात का जिक्र कर रहे हैं वैसे हालात आज बने नहीं है या फिर बनाने की कोशिश की जा रही है, साफ कीजिए।
देश का प्रधानमंत्री चाहता है कि पड़ोसी देशों के साथ शांतिपूर्वक हम अपने संबंध बनाए रखें। और आज भी आज के पिछले दो दिन अखबार में अखबार में आया था कि प्रधानमंत्री चीन के प्रधानमंत्री से साथ चर्चा करेंगे।
हम्म।
ये मैसेज जाता है कि हम आज भी पड़ोसी देशों के साथ सकारात्मक डायलॉग रख करके हम युद्ध की स्थिति में नहीं आना चाहते हैं।
परिस्थितियाँ अगर ऐसी बनती है कि चीन जबरदस्ती आक्रामक की स्थिति में आता है तो देश को भी उस स्थिति में भी तैयार रखना चाहिए।
हम्म।
लेकिन प्रधानमंत्री देश का पॉजिटिव सोच रख करके नहीं हम बात करेंगे चीन के प्रधानमंत्री से, और इसका उदाहरण दो दिन पहले का है कि प्रधानमंत्री चीन के प्रधानमंत्री से बात करके जो वर्तमान परिस्थितियाँ बनी हैं उस परिस्थितियों से चर्चा करेंगे।
जी ट्वेंटी में मिले थे, एक दूसरे की तारीफ की, क्या हुआ?
मैं समझता हूँ।
जर्मन गए थे, क्या हुआ? एक दूसरे की तारीफ की, वहां तो हालात ऐसे नजर नहीं आए जिनको आप बयां करना चाह रहे हैं। हम देखते हैं चीनी जो सरकारी एजेंसियां हैं उनके पत्रों में ये जवाब आते हैं या फिर आ जाते हैं। अवधेश आकोदिया साहब, क्या आज के राजनीतिक दल जनहित को नहीं समझना चाहते, नहीं समझ रहे हैं, या फिर उनकी मजबूरियां हैं? क्योंकि जनहित की बात करेंगे तो फिर आ, फैसले भी देने पड़ेंगे, काम भी करना पड़ेगा, जो कि आज की स्थितियों में हो नहीं सकता। क्या है आज देश के मुद्दे?
देखिए अश्विनी जी, इसमें दो बातें हैं।
हम्म
पहले मैं विपक्ष की बात करूंगा। विपक्ष जिस तरह से जो भारतीय जनता पार्टी की राजनीति करने की जो रणनीति है उसमें उलझ उलझ गया है बुरी बुरी तरह से, पूरी तरह से।
हम्म
इसमें देखिए आप, जैसे आपने जिक्र किया कि नोटबंदी का मामला था पिछले सत्र में, इतना उछला, अब उसकी कोई बात नहीं कर रहा है। तो ये जो हिट एंड रन वाली जो स्थिति है वो इसलिए है कि विपक्ष प्रतिक्रियावादी है।
हम्म
कोई मुद्दा आता है उस पर रिएक्शन देते हैं, वो रिएक्शन मामला ठंडा होता है, फिर चुप हो जाते हैं। यदि आपको सरकार को सदन में घेरना है तो आपको पहले मुद्दे चुनने पड़ेंगे, उन मुद्दों मुद्दों में मुद्दों की तथ्यों के साथ बात करनी पड़ेगी, लगातार बात करनी पड़ेगी, लगातार सरकार से पूछना पड़ेगा।
हम्म
पिछले सत्र में आपने इतनी बात की थी, अब आप क्यों नहीं पूछना चाहते सदन शुरू होते ही क्यों नहीं पहला स्थगन प्रस्ताव आप इस पर क्यों नहीं लाए कि आठ महीने दस दिन होने के बाद भी अब तक नोट नहीं गिने जा सके हैं?
हम्म
क्या क्या उसका असर हुआ? क्या जो आपने फायदे गिनाए थे उनका क्या हुआ? जहां तक सरकार का सवाल है, सरकार तो ऐसे मुद्दों पर चर्चा से बचना ही चाहती है हमेशा से जिसमें उसके ऊपर क्वेश्चन मार्क लगे। सरकार क्यों अपनी छवि खराब करेगी ऐसे मामले उठाकर?
जी।
वो तो विधायी विधायी कामकाज निपटाएगी, जो अध्यादेश पास करने हैं उन पर चर्चा करेगी, चर्चा होती है तो ठीक है, उनके पास संख्या बल है, वो उसको पारित करेंगे और सत्र खत्म हो जाएगा।
हम्म ये तस्वीर है ओम सैनी साहब, जनहित के मुद्दे क्या हैं जिन पर बात होनी चाहिए? देश का सबसे ज्वलंत मुद्दा आज क्या है जिसे संसद में रखकर आखिर तक नतीजे पर आना चाहिए, लेकिन बात नहीं होती।
देखिए, इस सत्र प्रारंभ होने से पहले जिस बात को लेकर के पूरा देश चिंतित हो रहा था वो था चीन के साथ में हमारी ये तकरार।
हम्म
और इस तकरार में सबसे पहली बात तो ये देखने की नया डेवलपमेंट देखने को मिला है। वो नया डेवलपमेंट ये है कि हमारे रक्षा मंत्री के बजाय हमारा सेनापति बोलने लगा है। 1970 के पास में जब बांग्लादेश की रचना हुई तो जनरल मानेकशॉ तब तक नहीं बोले थे जब तक कि बांग्लादेश का निर्माण नहीं हो गया था।
पाकिस्तान की सेनाओं का वहाँ पर सरेंडर नहीं हो गया था। लेकिन अब तो हमारा सेनापति पहले ही बोलने लगा है और रक्षा मंत्री से आगे बढ़ के बोलने लगा है। पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट में
रक्षा मंत्री पूर्णकालिक नहीं है लेकिन।
जो भी है, प्रधानमंत्री तो हैं, प्रधानमंत्री के रहते हुए सेनापति को बोलने की आवश्यकता नहीं होती है।
हम्म।
ये उनको कतई ही संसदीय परंपरा के बिल्कुल विरुद्ध है और इसी का नतीजा है कि उनके उनके उन बड़बोलेपन की वजह से चाइना का रिएक्शन हमें देखने को मिला। चाइना ने कहा कि 1962 जब बोला कि नहीं है, हाँ तो तो उसके बाद में इन्होंने कहा कि अब वो भी भारत नहीं, इसका मतलब क्या है?
को याद कर लीजिए। जी।
कन्फ्रंटेशन जहाँ पर संवाद का सिलसिला है, 1890 का सारी बात है, उस जगह का लेकर के जो सारा सिलसिला बना, चाहे भूटान के साथ में चाइना का पहले के साथ में जो ऐतराज़ है, हमारा चूँकि भूटान के साथ में एक एग्रीमेंट है, हमारी दोस्ती है और हम वहाँ पर इस तरह की कोई गतिविधि नहीं होना देना चाहेंगे, तो इसके लिए चर्चा से सब कुछ हो रहा था।
हम्म।
उस चर्चा में जो व्यवधान पैदा हुआ उसकी वजह थी वो स्टेटमेंट, जिसमें कि हमारी जिम्मेवारी जो रक्षा मंत्री को या प्रधानमंत्री को निभानी चाहिए थी, उसकी जगह हमारा सेनापति बोलने लगा।
हम्म। हम्म। संसद की इस तस्वीर पर चीनी रक्षा प्रवक्ता का एक बयान आया जिसमें कहा कि भार, भारत राजनीतिक लक्ष्यों को हासिल करने के लिए डोकलाम का इस्तेमाल ना करे।
ये देखिए, ये सारी बातें तब प्रारंभ हुई जबकि हमारे हमारे जो सेनापति साहब हैं, जो हमारे, उन्होंने जब ये बोलना प्रारंभ किया, उसके बाद में इस तरह की हरकत चीनी एम्बेसी ने भी की, जिनको ऐसा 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 कभी हुआ नहीं, वो यहाँ बोलने लगे, हमसे सीधा मीडिया से सीधा संवाद करने लगे। ये सारी चीज़ें निश्चित रूप से बड़ी अराजक बन रही थी।
लेकिन फिर भी आ, मेरे ख्याल से जीएसटी एक ऐसा मसला है जिसको लेकर देश जानना चाहेगा कि क्या क्या हम्म
ये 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 बात का बात का ये बात का सिलसिला है। सबसे पहले तो इतना परेशान कर देने वाली बात रही चाइना के साथ में हमारा कन्फ्रंटेशन, वो कन्फ्रंटेशन ना हो इस बात की हमारे हमारे लिए बहुत ज़रूरी था।
हम्म
लोकसभा स्टार्ट होने के साथ ही, राज्यसभा स्टार्ट होने के साथ ही, उसके बाद में जीएसटी की बात होनी चाहिए थी निश्चित।
तो बात होनी चाहिए, सरकार को बात रखनी चाहिए, लेकिन ऐसा कोई एजेंडा था नहीं, ना ही इस पर बात हुई।
हाँ हाँ बिल्कुल। और ये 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 देखिए, हो ये रहा है अश्विनी कि सब्र का सब्र समाप्त हो रहा है।
हालाँकि गुलाम नबी साहब ने जिक्र किया इस बात का थोड़ा बहुत।
देखिए, मैं ये कह रहा हूँ कि सब्र समाप्त हो रहा है, न तो न तो सरकार सुनना चाहती है, न प्रतिपक्ष उस सब्र के साथ में बोलना चाहता है। बर्दाश्त करे, नियम कायदों की बात करे और हंगामा ना हो और बात आगे बढ़े, इस तरह की कार्रवाई होनी चाहिए, वो नहीं हो रही।
हम्म जी। गरासिया साहब क्यों है ऐसा, अब क्या कारण है?
सत्ता पक्ष चाहता है कि विपक्ष राष्ट्रीय मुद्दों को और जनता के हित के मुद्दों को सकारात्मक ढंग से लोकसभा में रखे, लेकिन अपन देखते हैं कि अभी आज, आज ही हमने देखा कि इन मुद्दों को तो पीछे रह गए और विपक्ष ने जो व्यवहार किया वहाँ पर, वो मैं समझता हूँ कि जनता के हित के मुद्दे नहीं थे। जनता के हित के मुद्दे अगर, अगर देखा जाए तो पहले मुद्दा उठाना चाहिए चीन का मुद्दा, कि आज वास्तव में आज राष्ट्रीय मुद्दा था, तो विपक्ष सभी सब एक मत होकर के कि चीन का हमारे साथ किस तरह, चीन के हमको किस तरह से मुकाबला करना चाहिए, चाहे दोस्ती के माध्यम से हो, चाहे जो भी, क्योंकि विपक्ष और
पहले सरकार तो अपनी मंशा साफ करे,
विपक्ष और सक, मैं मेरा अश्विनी जी, जब राष्ट्रीय मुद्दे आते हैं तो विपक्ष और और सत्ता पक्ष को एक होकर के एक राष्ट्रभक्ति की भावना पैदा कर उनको मुद्दे उठाना चाहिए।
बिल्कुल होना चाहिए।
ये सेकेंडरी हो गया, प्राइमरी मुद्दा नहीं रहा।
हम्म।
उसके बाद में जो दूसरे मुद्दे भी है, जैसे अभी मुद्रा कोष का मामला है, वो जैसा जोर शोर से उठाया, लेकिन आज कहाँ गया वो मुद्दा? अगर वास्तव में इनकी इस मुद्दे पे सकारात्मक होती, उसमें कोई पॉजिटिव बातें होती, तो निश्चित रूप से इस मुद्दे को उठाना चाहिए था।
ये ये सवाल था।
लेकिन मैं समझता हूँ कि विपक्ष भी नहीं चाहता है कि हम जन, जन जनहित के मुद्दे उठा करके जनता के बीच में एक मैसेज दें कि हम वापस विपक्ष का पॉजिटिव रोल यहाँ अदा कर रहे हैं।
हाँ। जी। चलिए आकोदे साहब आपकी प्रतिक्रिया दें, फिर मैं आरसी चौधरी साहब का भी रुख करना चाहूंगा।
उसको आप
जी।
अश्विनी जी देखिए, जैसा मैंने आपको पहले बताया, जो विपक्ष है वो उतनी तैयारी के साथ मुद्दों को नहीं उठा पाता है सदन में जो उठाना चाहिए।
हम्म। हम्म।
वो प्रतिक्रियावादी हो गया है। कोई नया मुद्दा आता है उस पर आप थोड़ी दिन थोड़े दिन हंगामा करते हैं, सरकार को घेरना चाहते हैं
एरोप्लेन मोड एरोप्लेन मोड पे कर दीजिए उसको।
हाँ, कर दिया।
और आगे बढ़ जाते हैं।
हम्म।
फिर नया कोई मुद्दा आता है उस पर बोलते हैं, फिर चले जाते हैं।
हम्म।
जहाँ तक सरकार का सवाल है, जैसा गरासिया जी ने कहा, क्या सभी मुद्दों पर चर्चा करने की जिम्मेदारी विपक्ष की है? जब इतना बड़ा मुद्दा है, मेरे हिसाब से दो बड़े मुद्दे हैं सत्र के लिए जिन पर चर्चा होनी चाहिए, बिना किसी विरोधाभास के होनी चाहिए।
हम्म।
पहला चीन का है और दूसरा कश्मीर का है। क्या सरकार की जिम्मेदारी नहीं है कि ऐसे मुद्दों पर चर्चा की जाए, सदन में बताया जाए कि सरकार ये सोच रखती है, सरकार ने अब तक ये किया है। तो इस तरह की चीज़ें आप मेरे हिसाब से जब भाजपा जब विपक्ष में थी तो सरकार के ऊपर आरोप लगाती थी कि सरकार सदन को नहीं चलने देते चाहती है।
जी। हम्म।
अब कांग्रेस विपक्ष में है तो कांग्रेस कहती है कि सरकार नहीं चलने देना चाहती है।
अवधेश आकोदे साहब विपक्ष की मंशा बताएं, ब्रेक लूंगा इसके बाद।
देखिए, विपक्ष की जो मंशा है, जैसे मैंने आपको पहले बताया था, वो सरकार को घेरना चाहते हैं, लेकिन उनके पास मुद्दे उस तैयारी के साथ नहीं है कि वो वाकई में सरकार को घेर पाएंगे।
हाँ। आरसी चौधरी साहब क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, सदन के अंदर जो पिछला जो दशक था उसमें एवरेज जो सदन है वो सत्तर दिन तक चला है। उससे पहले भी बहुत लंबा चलता रहा, लेकिन इसकी प्रक्रिया घटती रही।
हम्म।
आज जितने भी जो मुद्दे हैं, अगर देश के हित से जुड़े हुए ज़्यादा महत्वपूर्ण मुद्दे हैं तो सदन की कार्यवाही को लंबा करके भी उस पर चर्चा होनी चाहिए। ये सरकार का दायित्व बनता है अगर वो विपक्ष को उस सकारात्मक भूमिका में लेता है।
हम्म।
लेकिन सरकार सिर्फ अपने गले पे जो कोई फांस बनने की आती है और छंदम जो राष्ट्रवाद के नाम पे अगर कहीं भी जो कोई बात करती है, सिर्फ उस पे बात करना चाहती है। कश्मीर के मुद्दे पे आज तक क्यों नहीं? कश्मीर का मुद्दा इस देश का बहुत ज्वलनशील मुद्दा है, जहां पे बुलेट के दम पे आप उस मुल्क से किस प्रकार का माहौल बना रखा है, क्या वो महत्वपूर्ण मुद्दा नहीं है?
एक होना चाहिए। छद्म राष्ट्रवाद क्या हुआ अगर चीन से कहीं थ्रेट है तो?
मॉब लिंचिंग के नाम पे लोगों के अंदर, इस मुल्क के लोगों के बीच में भय का जो माहौल बनाया है, माहौल जो जो आंतरिक रूप से जो भय का माहौल बना रखा है।
प्राथमिकता में नहीं आया, लेकिन प्राथमिकता में नहीं है। आज देश की जो जरूरत है, जनप्रतिनिधियों को लेकर क्या तस्वीर है? मैं लौटता हूं आपके पास में, ब्रेक का कॉल है, तुरंत ले रहे हैं ब्रेक, लौटेंगे, चर्चा जारी है आखिरी दौर में।
Monsoon सत्र चालू होने वाला है। अब प्रॉपर तरीके से Monsoon सत्र चलना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे जनहित के मुद्दे जो संसद से जुड़े हुए होते हैं, सर, ये सरकार से और जनता से जुड़े हुए मुद्दे हैं, वो वो उन पे बेस होनी चाहिए। विशेषकर अभी जो सबसे ज्वलंत मुद्दा जीएसटी और किसानों की जो किसानों के ऊपर है, उस पर पुरजोर तरीके से चर्चा होनी चाहिए, ताकि किसानों के हित में और व्यापारियों के हित में कुछ लाभकारी निर्णय हो सके।
संसद एक भारत का एक विभिन्न अंग है। आम जनता के इसमें अपनी बात विपक्ष रखता है तो सरकार के पक्षी पक्ष के व्यक्तियों को सुनना चाहिए, उस पर मनन करना चाहिए। वे आज जो सरकार सत्ता में है, कल वो विपक्ष में भी हो सकती है, उसका भी कल विपक्ष में कल सत्ता के सामने बात रखने का एक प्रावधान है। अगर विपक्ष कोई अच्छी बात रखता है तो सरकार पक्षाधर सत्ता दल उस पर पार्टी को मानना चाहिए, सरकार को उसके क्रियान्वित करना चाहिए।